Hello everyone, welcome to IAS Academy. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि UPSC cse का FORM आ चुका है। अब बहुत सारे लर्नर्स ऐसे होंगे जिन्होंने फिल कर भी लिया होगा। ये वीडियो ऐसे लर्नर्स के लिए है जिनको FORM FILL करने में बहुत ज़्यादा परेशानी हो रहा है। हालांकि मैंने स्टेप बाय स्टेप कैसे FORM FILL करना है उसका फर्स्ट पार्ट मैंने शेयर कर दिया था, उसके अकॉर्डिंग आपको भरना था। Then उसके बाद कुछ खास ज़्यादा उसमें था नहीं, फिर आपको पेमेंट करना था, सिग्नेचर अपलोड करना था, साइन अपलोड करना था, Educational qualification वगैरह अपलोड करना था, मार्कशीट आपको उसमें ऐड करना था, फिर उसके बाद सबमिट कर देना था। उसके बाद कुछ ज़्यादा उसमें खास था नहीं, फिर आपको एग्जामिनेशन सेंटर ये सब चूज करना था। लेकिन कल जो मैंने वीडियो डाला है उसमें बहुत सारे ऐसे कमेंट्स हैं जो एक जैसे हैं और खास करके बहुत सारे ऐसे लर्नर्स हैं जो इस बार पहली बार एग्जाम दे रहे हैं और जिनके साथ जो प्रॉब्लम आ रहा है। पहले मैं बता रहा हूँ कि इस वीडियो में कौन कौन से ऐसे topic होंगे जिसके जो आपको प्रॉब्लम हो आप देख सकते हैं। अगर एक भी इसमें से कोई भी समस्या हो, जो मैं topic काउंट करवाऊंगा इसमें से कोई भी समस्या हो तो आप इस वीडियो को पूरा फुल वॉच कीजिएगा, आपकी समस्या दूर हो जाएगी। Then उसके बाद FORM पे भी चल के देखेंगे कि कहाँ पे आपको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। ओके एवरीवन, अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। ओके एवरीवन, तो पहली बात यह है कि सबसे ज्यादा जो कमेंट आ रहा है वो है सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग, community certificate के रिगार्डिंग। जो community certificate है वो किसने इशू किया है, उनका नाम क्या है, तो इसके ऊपर बहुत सारे ऐसे कमेंट्स है, तो इसके ऊपर आज डाउट क्लियर करेंगे। दूसरा है कि सर्टिफिकेट में अगर कोई प्रॉब्लम है उसके ऊपर ही बात करेंगे। Then उसके बाद जो आपका सर्टिफिकेट ग्रेजुएशन का है उसके उसमें जो अगर कोई प्रॉब्लम चल रहा है जिसकी वजह से आप FORM FILL नहीं कर पा रहे हैं तो उसके ऊपर बात करेंगे। Then आपका जो सब्जेक्ट के रिगार्डिंग जो प्रॉब्लम आ रहा है कि आपने किसी और किसी और सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन करा है, इसमें कौन सा सब्जेक्ट आपको फिल करना है नहीं करना है, उसके ऊपर बात करेंगे। फिर पुराना जो आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है कास्ट सर्टिफिकेट, उसके ऊपर बात करेंगे। एप्लीकेशन FORM अगर आपका गलत हो जा रहा है तो उसको कैसे सुधारना है या क्या करना है उसके ऊपर बात करेंगे। फिर आपका ऑनर्स पेपर जो भी है उसके ऊपर भी बात करेंगे। तो इन तमाम topic के ऊपर आज के वीडियो में ये होने वाला है। ओके एवरीवन, तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, रेट कीजिएगा एंड रिव्यू जरूर कीजिएगा। ओके एवरीवन, तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कि पहले FORM पे चलते हैं। फर्स्ट पार्ट के FORM में सबसे ज्यादा प्रॉब्लम हो रहा है तो उस FORM में चलते हैं और देखते हैं कि कहां पे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है। ओके एवरीवन, then उसके बाद एक एक topic के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। तो FORM के ऊपर चलते हैं, चलिए साइट पर चलते हैं, यूपीएससी के साइट पे। Are you ready? Okay everyone, चलो शुरू करते हैं।
FORM को कैसे फिल करना है इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाला है, तो उसे आप जरूर देख लीजिएगा, उससे आपको लाभ मिल जाएगा। इसमें बस हम जो डाउट को काउंट करवाए हैं उन डाउट को इसमें हम क्लियर करने वाले हैं। उम्मीद करते हैं कि जितने भी लर्नर्स हैं जिनको ये डाउट हो रहा है उनको ये जरूर ही इस वीडियो से लाभ मिलेगा। ओके एवरीवन, आपको लाभ मिला या नहीं मिला इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और कैसे FORM FILL करना है वो आपका प्रीवियस जो मैंने वीडियो डाला है, जो डिस्क्रिप्शन में, में उसका लिंक मिल जाएगा या आपको वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आ रहा है वो ये आ रहा है कि यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है आपका कम्युनिटी समुदाय, समुदाय वाले में आ रहा है। ओके एवरीवन, कम्युनिटी में आ रहा है कि सर कम्युनिटी में क्या करना है। तो पहले यहाँ पे देखिए, मैं यहाँ पे कम्युनिटी में कुछ भी चूज नहीं करता हूँ, यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कम्युनिटी कर दिया। ओके एवरीवन, लेकिन यहाँ पे नोट वन नोट टू, टू दो यहाँ पे नोट दे रहा है। तो इसमें देखिए आपको क्या कह रहा है कि आरक्षण का दावा करने वाले उम्मीदवारों को यह सुनिश्चित करने कर लेना होगा कि सभी प्रमाण पत्र का अंतिम तिथि से पहले जारी किया गया हो। इसका मतलब यह है कि जो FORM भरने का जो लास्ट डेट है उससे पहले आपका सर्टिफिकेट बना हुआ होना चाहिए। ओके एवरीवन, पहली बात यह है जो आपको ध्यान में रखना है। अब ये जो बात कही जा रही है वो ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंटों के द्वारा कही जा रही है नोट सेकेंड में। जो लर्नर्स यहाँ पे गलती कर रहे होंगे, जिनको समझ में नहीं आ रहा होगा, इसी की वजह से बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। जो एससी हैं, एसटी हैं, जो ओबीसी के स्टूडेंट हैं और जो ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट हैं, उनके लिए नोट वन में भी दिया गया है कि अगर उन्हें लाभ चाहिए तो ये चीज़ें आपकी होनी चाहिए, जो FORM भरने से पहले का डेट होना चाहिए। सेकेंड नंबर जो पॉइंट है उसमें यह कह रहा है और ये है इकोनॉमिकली जो वीकर सेक्शन के जो स्टूडेंट है, ईडब्ल्यूएस के जो स्टूडेंट है, उनके लिए ये कहा जा रहा है कि आपका जो इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए वो फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार उन्नीस बीस का होना चाहिए।
और जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो क्राइटेरिया सेट किया हुआ है उस उस क्राइटेरिया से आपका मैच करना चाहिए, यानी कि जो भी qualification सेट किया गया है आपका ईडब्ल्यूएस के सर्टिफिकेट के लिए वो आपका मैच करना चाहिए। पॉइंट नंबर सेकेंड में कह रहा है। अब हम कोई एक कम्युनिटी को सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि ईडब्ल्यूएस को मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब इसमें यह कह रहा है कि सामुदायिक प्रमाण पत्र संख्या, community certificate number कह रहा है। देखिए एक होता है आपका कम्युनिटी आईडी, एक कम्युनिटी आईडी होता है, एक community certificate number होता है। तो बहुत सारे, जैसे कि आपका जो ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट हो या ओबीसी के स्टूडेंट हो, और ओबीसी में भी आप पहले देख लीजिए जो नॉन क्रीमी लेयर में आते होंगे, जो क्रीमी लेयर में नहीं आते होंगे, तो आप कहेंगे सर अभी क्रीमी लेयर क्या होता है? तो क्रीमी लेयर में बस आप इतना जानिए कि उनको लाभ नहीं मिलता है छूट का। ओके एवरीवन, और जो नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं उनको छूट का लाभ मिलता है। बस एक लाइन में बस मैं इतना ही समझा सकता हूँ। तो जो नहीं आते हैं, जो नहीं आते हैं उनको भी अपना community certificate number देना पड़ेगा। तो जो आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट बनवाते हैं तो वहाँ पे आपका एक आईडी होता है, रजिस्टर्ड आईडी होता है, और जो एससी एसटी सारे स्टेट का अलग अलग होता है। तो बहुत सारे ऐसे जो लर्नर्स है, जो सपोज that कोई लर्नर्स उत्तर प्रदेश से है, तो ऊपर उत्तर प्रदेश वाले में आप देखेंगे तो एक आपका रजिस्ट्रेशन आईडी होगा और दूसरा सबसे नीचे आप कॉलम में देखेंगे तो वहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर होगा। तो उस सर्टिफिकेट नंबर को यहाँ वहाँ पे डालना पड़ेगा। community certificate जो नंबर जो नीचे इशू होता है वो हमेशा वही रहता है, चेंज नहीं होता है। आपका सिर्फ रजिस्ट्रेशन आईडी चेंज होता रहता है बार बार, लेकिन community certificate number हमेशा एक ही तरह का होता है। ओके एवरीवन, तो उस तरह से आपको डालना है। तो सबसे नीचे वाला आपको डालना है जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट होगा उसमें आप देखेंगे, एक बार कास्ट सर्टिफिकेट उठा करके आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टेट के लर्नर्स होते हैं, जैसे कि आप ओबीसी के जो लर्नर्स हैं उनको community caste certificate number नहीं दिया जाता, उनको सिर्फ आईडी दिया दिया जाता है, तो वो आईडी भी डाल सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि जो आपको जारी किया गया है, जिसने आपको जारी किया है ये जो community certificate है उनका नाम डालना है। तो बहुत सारे ऐसे जो लर्नर्स है, फिर से मैं उत्तर प्रदेश का एग्जाम्पल लेता हूँ, तो उत्तर प्रदेश वाले में क्या होता है कि आपका जहाँ पे मोहर मारा हुआ होगा वहाँ पर ही आपका community certificate का जहाँ पे मुहर रहता है वहीं पे उनका नाम भी होगा कि इन्होंने इशू किया है, तो वही नाम आपको यहाँ पे डाल देना है। और किस डेट को आपको ये सर्टिफिकेट इशू हुआ है उस डेट को डाल देना है। ओके एवरीवन, तो ये था तीन चीज़ें जो आपको करनी थी। Then उसके बाद तो ये आपका ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, ठीक है, एंड then आपका एससी एसटी, सबके लिए ये सेम चीज़ ही है, तीनों में सेम चीज़ ही है। लेकिन जो ईडब्ल्यूएस के स्टूडेंट है, जो लर्नर्स हैं, उनको ये ध्यान देना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा बना हुआ होना चाहिए ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट, एंड then उनका जो फाइनेंशियल ईयर होना चाहिए वो 2019-20 का ही होना चाहिए। Then Educational qualification में बहुत ज़्यादा समस्या आ रहा है, तो इसमें देखते हैं। पहली बात यह है कि अगर आप पास है, जो लर्नर्स पास है उनके लिए क्या है, तो यहाँ पे देखिए जो लर्नर्स पास है उनके लिए यहाँ पे सब्जेक्ट को दिया गया है। अगर इसमें से कोई सब्जेक्ट आपका नहीं है, मान लीजिए कि आप हिंदी से दिए हैं और इसमें हिंदी नहीं है, इकोनॉमिक्स से दिए हैं, इकोनॉमिक्स इसमें नहीं है, कोई ऐसा सब्जेक्ट जिससे आप एग्जाम दिए हुए हैं और वो सब्जेक्ट आपका इसमें नहीं मिल रहा है, तो अदर्स को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अदर्स को जैसे ही सिलेक्ट कर लीजिएगा तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिया जाएगा।
कि आप कौन से किसके लिए फॉर्म भरना चाहते हैं। तो यहाँ पे आपका सिर्फ एक ऑप्शन खुल करके आएगा, सिविल सर्विसेज, यानी कि आईएएस जिससे आप बनते हैं, आईपीएस बनते हैं, वो वाला आपको खुल करके यहाँ पे आ जाएगा। ओके एवरीवन, फिर आपको यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन दे देगा, उसको ओके कर देना है और उसके बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे फिल कर देना है। लेकिन जैसे ही अगर आप इसमें कोई सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, मान लीजिए कि मैं कोई सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, सपोज डेट हिस्ट्री, यहाँ से एग्रीकल्चर ही मैंने सेलेक्ट कर लिया, तो एग्रीकल्चर जैसे ही सेलेक्ट किया तो नीचे हमको एग्जामिनेशन प्रेफरेंसेस में आएगा। यहाँ पे देखिए, जो एग्रीकल्चर से जिन स्टूडेंट का बीए की बीएससी किए होंगे, बीए में एग्रीकल्चर जिनका रहा होगा, यानी कि बैचलर डिग्री में उनका जिनका एग्रीकल्चर रहा होगा, उनको ऑप्शन दे रही है कि यहाँ पे सिविल सर्विसेज का भी वो फॉर्म भर सकते हैं और आईएफएस का भी फॉर्म भर सकते हैं। तो यहाँ पे वो डबल सेलेक्ट कर सकते हैं, फिर ओके करेंगे एंड then इस तरह से उनको आगे बढ़ना है। फिर उनको अपना क्या एड्रेस डालना है, अल्टरनेटिव ईमेल डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और कंटिन्यू कर देना है। बस इतना ही सारा चीज़ें इसमें करना था, कुछ ज़्यादा कुछ खास इसमें था नहीं। अब बात निकल के आती है कि जिनका जो पास नहीं है उनको क्या करना है। तो पहली बात यह है कि जो अपीयरिंग स्टूडेंट है, तो पहले देख लीजिए कि आपका आप कौन से से कौन से ऐसा सब्जेक्ट है जिससे आप ग्रेजुएशन का एग्जाम देने वाले हैं। अगर इसमें से कोई सब्जेक्ट आपको मिल रहा है तो वो सब्जेक्ट डाल लीजिए, अगर नहीं मिल रहा है तो अदर कर लीजिए। और यहाँ पे आपको बस एक ही एग्जामिनेशन का जो ऑप्शन दिया जाएगा वो हो जाएगा सिविल सर्विसेज, उसको सिलेक्ट करना है, आगे बढ़ना है आपको। ठीक है एवरीवन, बस यही काम आपको करना था। देन उसके बाद आपको ये सब भरना है और आगे बढ़ जाना है। अब क्या होता है कि बहुत सारे लर्नर्स ऐसे हैं जो गलती कर लिए हुए हैं। पहली बात यह है कि इस स्टेज पे अगर आप गलत कर लेंगे तो आप कुछ भी सुधार नहीं पाएंगे, क्योंकि पहला जो यहाँ से आप कंटिन्यू करेंगे उसके बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे सुधार नहीं कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद पेमेंट होने के बाद फोटो से लेकर के आइडेंटिटी कार्ड अपलोड करने तक और जब तक फाइनल सबमिशन यहाँ पे नहीं करते हैं कि केंद्र चयन व घोषणा सहमति करना, ये सब जब तक कि आप एग्री और डिक्लेरेशन नहीं करते हैं तब तक आप एडिट करके फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन फर्स्ट पार्ट जो आपका है, फर्स्ट पार्ट में यहाँ तक आप एडिट नहीं कर सकते हैं। तो इसमें आपको बस यही ध्यान देना है कि सब कुछ सही से भरे। अगर आपने गलती कर लिया है, कहीं पे मिस्टर होना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे आपको अपने नाम के सामने मिस्टर नहीं लगाना है, मिसेज नहीं लगाना है। अगर आपने ये सब गलती कर लिया है या आपका नाम गलत है या जो भी है, तो इसमें आपको करना कुछ नहीं है, बस आप एक फिर से फॉर्म फिल कर सकते हैं। फिर से FORM FILL कीजिएगा, दूसरा एक ईमेल डाल दीजिएगा, दूसरा मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस से है। ओके एवरीवन, तो यहाँ पे आप देखिए मैट्रिक में जो आपका जो प्रमाण पत्र के ऊपर जो नाम रहा है उसको आप डाल सकते हैं। मैट्रिकुलेशन या सेकेंडरी एग्जामिनेशन सर्टिफिकेट में जो आपका नाम रहा है वो डालिएगा, और ये सभी आपका ब्लॉक लेटर में होना चाहिए। ओके एवरीवन, यानी कि कैपिटल लेटर में ही होना चाहिए। तो इस तरह से आपको करना है। और नाम आपका के सर्टिफिकेट में जो आपका नाम रहता है उसको डालना है, और आपका मदर फादर योर ये से नाम डालना था। बस यही है इस वीडियो में।
अब बात कर लेते हैं कि community certificate, तो community certificate अगर आपका नाम नहीं मिल रहा तो आप ब्लॉक में जाइएगा, ब्लॉक में जा करके आप आप बात कर लीजिएगा कि जब का कब का आपका community certificate बना हुआ है, उस समय community certificate authority का जो हेड था आपके ब्लॉक में वो कौन था, यानी कि उस समय जो इशू कर रहे थे आपका community certificate उस समय वो कौन थे, उनका नाम आप पता कर लीजिएगा। नहीं होगा तो आप इंटरनेट पे भी सर्च करके देख लीजिएगा, कहीं मिल जाए। उसके बाद अगर आपके सर्टिफिकेट में कोई प्रॉब्लम है सब्जेक्ट को लेकर के, तो यहाँ पे आप अदर्स भर करके देख सकते हैं। पुराना सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट है तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, आपका सर्टिफिकेट नंबर हमेशा एक ही रहता है, बस आपका रजिस्ट्रेशन आईडी चेंज होता रहता है। अगर आपका एप्लीकेशन गलत हो गया है तो आप पुनः फिर से दोबारा भर सकते हैं, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी उसमें दूसरा चढ़ा सकते हैं, डाल सकते हैं। ओके एवरीवन, उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को सही तरीके से मैं समझा पाया हूँ। अगर कुछ छूट गया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। Thank you so much.